मित्रों, आयुर्वेद दुनिया की पहली ट्रीटमेंट पद्धति है जिसमें न तो कोई साइड इफेक्ट्स है न तो कोई इन्फेक्शन होता है। इस पद्धति से पुराने और हठीले रोग पूर्णतः नाबूद हो जाते हैं। आजकल पूरी दुनिया में भी इस पद्धति की मांग बढ़ गई है। मित्रों, मैंने आज इस वीडियो में अपने पशुओं की एक समस्या यानी जेर न गिरने की समस्या के समाधान के लिए इसी आयुर्वेदिक पद्धति के घरेलू उपाय बताए हैं जो आपको बहुत ही सस्ते पड़ सकते हैं और हंड्रेड परसेंट रामबाण भी हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो मित्रों, इस वक्त मैं और एक बात आपको बताना चाहता हूं कि अपने हिंदू संस्कृति में पशु के ब्यान के बाद अगर जेर नहीं गिरता तो पशु मालिक यानी खास तौर पर स्त्रियां बहुत ही सेंसिटिव यानी इमोशनल होती हैं। वह डॉक्टर को तो बुलाते हैं लेकिन लेकिन यह सूचना भी देते हैं कि डॉक्टर साहब आप कुछ भी करो लेकिन अंदर हाथ मत डालो, गाय की जेर गिर जाएगी। उनके हिसाब से पशु के शरीर के अंदर हाथ डालना बहुत ही नुकसानकारक होता है। तो ऐसे लोगों के लिए यह वीडियो बनाया गया है और इसमें सिर्फ और सिर्फ पिलाने की दवाइयाँ, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक और एलोपैथिक दवाइयाँ ही बताई है और घरेलू उपाय भी बताए हैं जो बहुत ही फायदाकारक है। तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम घरेलू नुस्खे बताएंगे। नुस्खा नंबर एक, मूली खिलाना। पशु को बियान के तुरंत ही तुरंत ही एक घंटे से दो घंटे के अंदर मूली यानी पूरी मूली दो से तीन नंग खिलाए, जेर गिर जाएगी। दूसरा नुस्खा, भिंडी खिलाना। फिर भी अगर जेर न गिरे, छः से आठ घंटे हो गए हैं तो अपने पशु को भिंडी अंदाजित एक किलो से डेढ़ किलो लेकर उसमें गुड़ और नमक यथा योग्य प्रमाण में मिश्रण करके खिलाएं, जेर गिर जाएगी। नुस्खा नंबर तीन, फिर भी अगर दस से बारह घंटे हो गए हैं और जेर न गिरे तो जेर के ऊपर के लास्ट भाग को गांठ मारकर बंद दे और जेर का आगे का जो भाग है उसे काट दे। ऐसा करने से क्या होगा कि जेर का जो बाकी का भाग है खुद ही बच्चेदानी के अंदर चला जाएगा। और यहाँ ध्यान रखे कि जेर को अंदर हाथ डालकर ना निकाले, जेर को अंदर हाथ डालकर ना निकाले। और इस दरमियान तीन से चार सप्ताह तक हर रोज पशु को दो से तीन मूली खिलाए, दो से तीन मूली खिलाए, जेर ही खुद ही खुद डिस्चार्ज के रूप में बाहर आ जाएगी। नुस्खा नंबर चार, चीनी यानी शुगर का काढ़ा। मित्रों, प्रथम पाँच सौ से छह सौ ग्राम चीनी लेकर उसे दो लीटर पानी में उबालें, फिर उसे थोड़ा ठंड करके पिलाएं, जेर गिर जाएगी। अगर अगर तीन से चार घंटे में जेर न गिरे तो फिर इसी तरह का काढ़ा बनाकर तीन से चार घंटे के बाद एक बार फिर से पिलाएं, जेर अवश्य गिर जाएगी। आ, क्योंकि इसमें क्या है, पशु को ताकत मिलती है, ऊर्जा मिलती है। तीसरी बार इस नुस्खे का उपयोग ना करें, शायद अपचा होने की संभावना होती है। मित्रों, अब देखेंगे नुस्खा नंबर पाँच। अपने रसोई घर में जो सामग्रियां होती है, छोटी छोटी मसाले, उसका काढ़ा बनाने का। मित्रों, अपने रसोई घर में मसाले के रूप में होता है लहसुन होता है, सूंठ होता है, जीरा है, मेथी है, सवा है, अजवाइन है, इलायची है, लौंग है, सौंफ होती है। तो इन सब चीज़ों को हर एक चीज़ दस से पंद्रह ग्राम लेकर, हर एक चीज़ दस से पंद्रह ग्राम लेकर मिक्स करें और उसे गर्म पानी में उबालकर ठंडा करें। उसे गर्म पानी में उबालकर ठंडा करें। यह काढ़ा पशु को पिलाने से दो से चार घंटे के अंदर जेर बाहर आ जाती है। और यह काढ़ा इतना अच्छा होता है कि पशु को ब्यांत के बाद कोई बीमारी भी नहीं होती। नुस्खा नंबर छः। मित्रों, अपने पशु को बियांत के बाद तुरंत ही एक घंटे के अंदर अंदर उसके बच्चे को अपने माँ का दूध पिला देना चाहिए। इससे भी जेर गिरने में मदद होती है, क्योंकि बच्चा जब माँ का दूध पीता है तब ऑक्सीटोसिन नामक एक हार्मोन पशु के शरीर में पैदा होती है है और वह जेर गिराने में मदद करती है। तो मित्रों, अब नुस्खा नंबर सात सुने। होम्योपैथी में एक प्लेसेंटो नामक सोल्यूशन आता है पंद्रह एम एल के बॉटल में। उसे बैन के बाद फाइव एम एल पाँच एम एल पिलाए और फिर एक घंटे के बाद फिर से फाइव एम एल पिलाए, इससे भी इससे भी जेर गिर जाती है। मित्रों, ऊपर बताए गए सब नुस्खे आयुर्वेदिक और घरेलू है, जो हंड्रेड परसेंट रामबाण भी है। एलोपैथिक ट्रीटमेंट में क्या होता है कि हाथ से जेर गिराने के बाद पशु को इन्फेक्शन रोकने के लिए और दर्द से छुटकारा पाने के लिए बहुत ही महंगी दवाओं का उपयोग करना पड़ता है। इंट्रावेनस बॉटल भी चढ़ानी पड़ती है और टिटेनस टॉक्साइड का इंजेक्शन भी देना पड़ता है और कभी-कभी पशु को बांझपन की समस्या भी हो सकती है। तो मित्रों, इतनी जानकारी के बाद यह वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूं। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरी चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you very much. Okay.